Hey, what's up guys, your host Rohit Patel, I'm back with a new video. और आज हम बात करेंगे YES BANK के बारे में। तो आज YES BANK का शेयर ऊपर गया है, ऑब्वियसली बढ़ा है। बहुत अच्छी बात है कि इसने फाइनली थोड़ी बढ़त दिखाई है। तो एक चार्ट के पैटर्न पे एक हमें हमने कुछ कल कुछ लेवल्स बताए थी, कल कुछ लेवल्स दिखाए थे, ये ऊपर और नीचे एक बताए थे। तो हमने ये डिसाइड किया था अपने पिछले लेवल्स पे according to the last levels जो यहाँ पर आई थी। तो लास्ट टाइम जब ये यहाँ से बाउंस किया था तो ये the low बनाया था, वहां से मैंने इसको जोड़ा है। तो यहाँ से जो लो बनाया था इसने, उसके अकॉर्डिंगली मैंने ये नीचे की लाइन मार्क की है। कल थोड़ी यहाँ वहाँ हो गई थी, बट सॉरी गलती से यहाँ वहाँ निकल जाता हूँ। हाँ वेल, तो uh, हम ये देखेंगे कि यहाँ पर इसके लो पे एग्जैक्टली ये लाइन बनाई थी और ऊपर की लाइन मैंने ये इसके इसके भी हाई पे, यहाँ पे हम देखेंगे इसके भी हाई पे एक एक पॉइंट है। और दूसरी मेन चीज यहाँ पर इसके बेसिस पे बनाई थी, इसके बेसिस पे। तो वेल यहाँ पर ये जो जैसे बाउंस बैक किया था उसके बेसिस पे बनाई थी। क्यों? क्योंकि ये बहुत टेक्निकली इंपॉर्टेंट लेवल्स है। ये लेवल्स बस यहाँ पे या आगे नहीं, ये अगर पीछे भी जाएंगे तो भी इंपॉर्टेंट लेवल्स है। क्योंकि हम देख सकते हैं यहाँ से इसने बाउंस बैक दिखाया ऊपर, उसके बाद जैसे ये ब्रेक हुआ ये नीचे आया और यहाँ से इसने वापस बाउंस बैक दिखाया है, इसमें काफी कंसोलिडेट किया, फिर जैसे ये इसको ब्रेक किया ये ऊपर चढ़ता गया। तो दोनों भी लेवल्स काफी टेक्निकली इंपॉर्टेंट है, काफी इंपॉर्टेंट है। और वैसे ही उसी बेसिस पे हम यहाँ पे भी सिमिलर चीजें देख सकते हैं। अब हमने पास्ट देखा, अब पास्ट से हम प्रेजेंट पे आएंगे कि प्रेजेंट सिचुएशन पास्ट से कैसे मैच करती है। तो वैसे वहां पे हमने देखा कि इस लेवल पे स्टॉक काफी कंसोलिडेट किया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टॉक काफी कंसोलिडेट किया है। उसके बाद जैसे ये लेवल ब्रेक हुई, ये स्टॉक नीचे आया और इस लेवल को छुआ, और जैसे ही इसने इस लेवल को छुआ, इसने नीचे जाना तो ट्राई किया बट जा नहीं पाया। दोनों भी कैंडल्स एग्जैक्टली वैसी ही है और यहाँ से वापस बाउंस बैक किया। यहाँ पर हम according to the price action देख सकते हैं कि इसने ऊपर जाना रिजेक्ट किया, उसके बाद स्टॉक नीचे आया है और अभी यहाँ पर फिलहाल ट्रेड कर रहा है। तो कल हम देखेंगे कि ऊपर की लेवल टूटती है या नीचे की लेवल टूटती है या इसी के बीच कंसोलिडेट होता है स्टॉक।
मोस्ट प्रॉब्ली इसी के बीच कंसोलिडेट हो सकता है, बट आज स्टॉक बस इसी की वजह से नहीं ऊपर आया। स्टॉक ये बस लेवल्स है, ये बस लेवल्स है जिसके ऊपर स्टॉक काम करता है। एग्जैक्टली, अगर हम ठीक से एनालाइज करें तो स्टॉक ऊपर जाने की ये वजह है, ये वजह कि Yes Bank acquires stake in Reliance Power arm, share price up five percent. यानी YES BANK ने रिलायंस पावर के एक सब्सिडरी सब्सिडरी कंपनी, मतलब रिलायंस पावर की एक सब कंपनी है, उसमें अपना स्टेक खरीदा है। हम देखेंगे, पूरी न्यूज देखेंगे। Yes Bank share jumped five percent intraday on January fifteenth after the private lender acquired thirty percent stake in a Reliance Power subsidiary. Right? जैसे मैंने बताया, the company acquired, यहाँ पर हम <laughs> देखेंगे, ये थोड़ा मुश्किल बन रहा है। वेल, बारह crore seventy three lakh twenty one thousand five hundred equity shares, ये मेरे को पढ़ने भी नहीं, नहीं आ रहा है, इतने शेयर्स एक्वायर किए है। Well, shares having a normal value of rupees ten per share, constituting approximately twenty-nine point nine seven percent of the post-issue paid up shares capital of Roja Power Supply Company. So ये जो सब्सिडरी कंपनी है इसका नाम है Roja Power Supply Company, a wholly owned subsidiary of Reliance Power. The share were acquired on incorporation of pledge subsequent to default slash breach of terms of credit facility sanctioned by Yes Bank to Reliance Power. An extraordinary general meeting of the bank has been called on February seventh. The bank will seek shareholders' approval to raise its authorized share capital to rupees one thousand one hundred crore, a release said. Well, तो इसको समराइज करूंगा कि यहाँ पर इसने रिलायंस पावर में अपनी twenty-nine point nine seven percent around of thirty percent stake खरीदी है। बारह करोड़ तिहत्तर लाख इक्कीस हजार पांच सौ इक्विटी शेयर्स खरीदे हैं एट रुपीज टेन। मतलब यहाँ पे और एक जीरो ऐड कर दो, उतने रुपीज में ये सब एक्वायर किया गया है। But the thing is, Yes Bank को खुद को पैसे चाहिए। मुझे समझ में नहीं आ रहा YES BANK खुद दूसरे कंपनी में क्यों इन्वेस्ट कर रहे हैं, खुद को ही इन्वेस्टमेंट चाहिए और खुद ही दूसरे इन्वेस्ट कंपनी में इन्वेस्ट कर रहे हैं। वेल, इसके पीछे यहाँ पर कुछ ना कुछ तो स्ट्रेटेजी होगी मैनेजमेंट की ऑब्वियसली, वरना कोई इतना बड़ा डिसीजन ऐसे ही नहीं लेगा यहाँ पर। और यहाँ पर सेवेंथ ऑफ फेब को एक जनरल मीटिंग हो रही है, तो उसमें फैसला लिया जाएगा कि कैपिटल रेजिंग के बारे में शेयर होल्डर्स से अपनी राय पूछेंगे, जो बड़े बड़े स्टेक होल्डर्स होंगे उनसे अपनी राय पूछेंगे YES BANK के मैनेजमेंट, और किसमें एक्चुअली में हमें इन्हें डिसीजन लेना है अकॉर्डिंग टू क्यू I P या फिर काफी और चीजें हैं जिससे ये रेज करना चाहते हैं। आज यहाँ पर रिलायंस, यहाँ पर एयरटेल ने एक क्यू I P से थोड़ी रेजिंग की, अपना कैपिटल रेज किया। तो Q I Ps are investing in India, जैसे कि भारतीय एयरटेल में किया है और यहाँ पर भी YES BANK में वो कर सकते हैं। तो ये एक अच्छी सिग्नल है कि एयरटेल में अगर इन्वेस्ट किया है तो YES BANK में भी इसका पॉजिटिव इफेक्ट नजर आएगा। वेल, एक यहाँ पर बात कहना चाहूंगा, जैसे कि शेयर गिरता है तो जैसे ही शेयर गिर रहा है वो एक बुरी बात होगी, क्योंकि उतनी ही उसकी मार्केट वैल्यूएशन कम होगी और जितनी वैल्यूएशन कम उतने ज्यादा इक्विटी देनी पड़ेगी और जितनी ज्यादा for the money. So for example आज शेयर की प्राइस फिफ्टी है और हमें फॉर एग्जांपल हमें सौ रुपए, फॉर एग्जांपल हमें शेयर की प्राइस फिफ्टी है और हमें सौ रुपए रेज करने हैं तो हमें दो शेयर बेचने पड़ेंगे। बट अगर शेयर की प्राइस पच्चीस है तो हमें चार शेयर बेचने पड़ेंगे, जो कि बुरी बात है। फॉर एग्जाम्पल अगर हमें यहाँ पर fifty percent share stake sell करना पड़ेगा तो twenty five percent stake sell करना पड़ेगा तो फिफ्टी परसेंट सेल करना पड़ेगा या अगर अमाउंट कम होती है तो। जैसे शेयर की प्राइस गिरते जाएगी वैसे ही यहाँ पर नेगेटिव इफेक्ट्स आएंगे स्टॉक पे, शेयर को उतने ही डिफिकल्टीज फेस करनी पड़ेगी टू रेज मनी। पैसा अगर रेज करना है तो उतना ही डिफिकल्ट हो जाएगा जितना ये गिरेगा। तो YES BANK यहाँ पर कुछ ना कुछ चीजें जरूर करेगा, जैसे जब ये इन्वेस्टमेंट की बात आए, जब फंडिंग रेज की बात, फंडिंग रेज करने की बात आए, तो शायद यहाँ पर कुछ ना कुछ मार्केट मैनिपुलेट करके या बैड तरीके से भी शेयर की प्राइस बढ़ाने की कोशिश हो सकती है, क्योंकि शेयर जितना नीचे रहेगा उतनी मुश्किलें खड़ी होंगी, शेयर जितना ऊपर रहेगा उतना ही आसान होगा। वेल, आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद है लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। It's host signing off, see you in my next one.
Drop the bomb. Jihad bitch.